Hey guys welcome back to the channel super sonic कैसे हैं आप सभी? आई होप सो आप बहुत ही ज़्यादा बढ़िया होंगे। SUPER SONIC चैनल में आप सभी का फिर से स्वागत है एक और न्यू वीडियो में। आज हम लोग बात करने वाले हैं महिंद्रा थार के कुछ क्रैशेस के बारे में। बेसिकली ये Part 3 रहने वाला है। इससे पहले मैंने दो पार्ट्स बना रखे हैं, 1 और 2। अगर आपको देखना है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, या फिर आप मेरे चैनल पर विजिट करके भी बाकी वीडियोस देख सकते हैं। खैर ये सारी चीज़ें छोड़ते हैं। महिंद्रा थार को तो आप सभी बहुत अच्छे से जानते होंगे और इस गाड़ी को इंट्रोडक्शन देने की तो कोई ज़रूरत ही नहीं है। आप लोगों को मालूम होगा जब से ये गाड़ी इंडियन मार्केट के अंदर आई है, हर एक यूथ का मतलब सपना है कि महिंद्रा थार को लिया जाए, रोडों पे मज़े किए जाए और ऑफ रोडिंग करी जाए दबा करके। और इसी के साथ साथ महिंद्रा ने एक और चीज़ आप लोगों के लिए इंट्रोड्यूस करवा दी है, महिंद्रा थार को 1.5 लीटर के इंजन के साथ। मतलब अगर आप लोगों को काफ़ी महंगी लगती थी महिंद्रा थार तो आप थोड़ी सस्ती वाली भी खरीद सकते हैं और टोरा भी आपको पूरा पूरा मिलेगा। खैर वो सारी चीज़ें छोड़ते हैं, बात करते हैं इन सारे के सारे क्रैशेस के बारे में। नंबर 1 क्रैश, चंडीगढ़ का ये क्रैश है जो कि 28 मई 2022 में होता है। मॉर्निंग के टाइम में ये क्रैश होता है। एक 21 साल का लड़का जो कि लॉ का स्टूडेंट रहता है, एक 50 साल का व्यक्ति जो कि न्यूज़पेपर बांट रहा होता है स्कूटी पर, उसको काफ़ी बुरी तरीके से हिट कर देता है। बिकॉज जो थार ड्राइवर रहता है वो काफ़ी ज़्यादा रश ड्राइविंग कर रहा होता है। जैसे ही एक्सीडेंट होता है, जो थार ओनर रहता है भाई वो फटाफट से वहाँ से भाग जाता है बचने के लिए, जैसा कि मोस्टली लोग करते हैं। यहाँ पर जो है पुलिस उसको 2-3 दिन बाद पकड़ करके लेकर के आती है, उसके ऊपर काफ़ी ज़्यादा धाराएँ लगाई जाती हैं रैश ड्राइविंग के और भी बहुत सारी चीज़ों के। यहाँ पर अगर आप लोग थार को देखोगे तो उसका अलॉय जो है काफ़ी बुरी तरीके से टूट चुका है और स्कूटी की हालत जो है वो काफ़ी ज़्यादा खस्ता है। खैर इस एक्सीडेंट के अंदर जो न्यूज़पेपर वाला व्यक्ति रहता है उसकी ऑन द स्पॉट डेथ हो जाती है। तो ये काफ़ी ज़्यादा खतरनाक चीज़ है। और मैंने ये चीज़ भी काफ़ी बार ऑब्जर्व करी है कि जो लोग महिंद्रा थार लेकर के चलते हैं मतलब अलग ही समझते हैं कि हाँ भाई टैंक में चल रहे हैं। हाँ अच्छी बात है आपके पास गाड़ी है, बट एटलीस्ट कम से कम रोड पर दूसरों का भी तो ख्याल रखो। नेक्स्ट नंबर 2, छत्तीसगढ़ का ये एक्सीडेंट है जो कि 18 फरवरी 2023 में होता है। एक हाई स्पीड कॉलिजन जो कि एक थार और एक नैनो के बीच में हो जाता है। तो ये एक्सीडेंट अभी हाल ही में होता है और काफ़ी ज़्यादा वायरल हुआ पड़ा था बिकॉज एक नैनो ने एक थार को पलट दिया। तो बेसिकली होता क्या है, एक जो थार रहती है वो काफ़ी ज़्यादा हाई स्पीड में जा रही होती है और एक टी पॉइंट से एक नैनो जो है वो आ रही होती है, जो कि नैनो जो थार को हिट कर देती है, जिसकी वजह से थार जो है वो काफ़ी बुरी तरीके से पलट जाती है। खैर इस एक्सीडेंट में किसी की भी कोई जान नहीं जाती है और बहुत ज़्यादा नुकसान भी नहीं होता। सारे के सारे लोग जो रहते हैं वो बिल्कुल ही सेफ रहते हैं। फटाफट से पुलिस वहाँ पर आती है और सारी चीज़ों को, सारा मामले को एकदम बिल्कुल सेट कर देती है। नेक्स्ट नंबर 3, ये एक्सीडेंट अभी तक का थार का सबसे ज़्यादा खतरनाक एक्सीडेंट मुझको लगा। मतलब भाई थार को देख करके पता ही नहीं लग रहा कि ये थार है। जी हाँ दोस्तों, ये एक्सीडेंट होता है हिमाचल प्रदेश में 19 अगस्त 2022 में। ये एक्सीडेंट होता है कुल्लू मनाली नेशनल हाईवे पे। बेसिकली होता क्या है, एक कपल जो कि हिमाचल प्रदेश घूमने के लिए जा रहे होते हैं और वहाँ पर वो हादसे का शिकार हो जाते हैं। एक थार गाड़ी जिसके अंदर बैठ करके ये कपल जा रहे होते हैं और वो जा करके एक ट्रक से हिट हो जाते हैं। ये एक्सीडेंट इतना ज़्यादा भयानक रहता है कि मतलब थार का पूरा का पूरा हुलिया जो है ना भाई वो बिगड़ चुका है। और ये एक्सीडेंट जो है वो रात के टाइम में होता है। बाद में वहाँ पर पुलिस आती है, सारी इन्वेस्टिगेशन करती है और इसके अंदर जो है कपल्स जो रहते हैं वो ऑन द स्पॉट डेथ कर जाते हैं। यहाँ पर आप लोग ट्रक की भी हालत देख सकते हो और महिंद्रा थार तो मतलब कचूमर बन गया भाई, कुछ भी इस गाड़ी के अंदर जो है वो नहीं बचा। नेक्स्ट नंबर 4, अहमदाबाद का ये एक्सीडेंट है जो कि 29 अगस्त 2022 में होता है। एक थार और एक बाइक के बीच में ये एक्सीडेंट हो जाता है। अब आप लोगों ने ऐसी वीडियोस तो काफ़ी बार देखी होगी कि थार को डिवाइडर क्रॉस करा दिया जाता है या फिर थार से काफ़ी ऐसी उलझुल हरकतें करी जाती हैं और काफ़ी लोग ऐसा करते भी हैं। यहाँ पर होता क्या है, एक थार जो कि रॉन्ग साइड आ रही होती है, चलो रॉन्ग साइड भी लेकर के आ रहे हो और ऊपर से इतनी ज़्यादा हाई स्पीड में तो भाई मतलब एक तो गलती भी करोगे और सीना जोरी भी करोगे तो ये तो गलत बात है ना। तो यहाँ पर क्या होता है, जो थार है वो रॉन्ग साइड आ रही होती है और वो इतनी ज़्यादा स्पीड में रहती है कि वो एक बाइकर को हिट कर देती है। जैसे ये सारा का सारा हादसा होता है, जो ड्राइवर रहता है भाई वो देख लेता है कि पब्लिक उसके पास भगती हुई आ रही है, वो गाड़ी छोड़ करके वहाँ पे भाग जाता है। यहाँ पर अगर आप लोग बाइक की हालत देखोगे तो काफ़ी बुरी तरीके से डैमेज हो गई है और इसमें दोनों बाइकर्स की जो रहती है वो डेथ हो जाती है। उसी के साथ साथ अगर आप लोग यहाँ पे कार देखोगे तो काफ़ी ज़्यादा डैमेज है। जितने भी वहाँ पे लोग रहते हैं भाई वो सारा का सारा गुस्सा जो है वो गाड़ी के ऊपर उतार देते हैं और काफ़ी बुरी तरीके से शीशे वीशे गेट सब कुछ तोड़ देते हैं। नेक्स्ट नंबर फाइव, हिमाचल प्रदेश का ये एक्सीडेंट है जो कि मंडी हेलीपैड के पास में होता है। बेसिकली एक थार जो कि रात में हादसे का शिकार हो जाती है लगभग 11 बजे। ये गाड़ी जो है वो लगभग 300 फीट नीचे खाई के अंदर गिर जाती है। यहाँ पर अगर आप लोग थार को देखोगे तो काफी बुरी तरीके से डैमेज हो जाता है। होता क्या है, ये थार जो अपने रास्ते में जा रही होती है एकदम से अनकंट्रोल हो जाती है। मे भी हो सकता है रीजन ओवर स्पीड हो या फिर कर्व पे भाई टर्न ले रहे हो जिसकी वजह से ये पूरा का पूरा हादसा हुआ हो। जैसे ये गाड़ी खाई से नीचे गिरती है तो बहुत ज़्यादा तेज आवाज़ आती है। जितने भी आसपास के लोकल लोग रहते हैं वो फटाफट से एंबुलेंस को, पुलिस को फोन करते हैं और फटाफट से वहाँ पर पुलिस आती है। यहाँ पर अगर आप लोग थार को देखोगे तो इसकी हालत जो है वो काफ़ी ज़्यादा खस्ता हो रखी है। नेक्स्ट नंबर सिक्स, गुवाहाटी का ही एक्सीडेंट है। ड्रिंक एंड ड्राइव करने की वजह से पूरा का पूरा हादसा होता है। अब भाई ड्रिंक एंड ड्राइव करके चलाओगे तो आप सभी को मालूम है कि एक्सीडेंट तो होना ही होना है। आपकी गलती की वजह से किसी और की जान चली जाएगी तो ये चीज़ तो बिल्कुल भी मत करो। आप लोगों को ड्रिंक भी करनी है तो आप किसी होटल में बैठ करके पी लो, उसके बाद अपना रेस्ट कर लो, फिर उसके बाद जाओ। कम से कम ड्रिंक एंड ड्राइव तो बिल्कुल भी मत करो। और ऐसे हादसे आजकल के टाइम में काफ़ी ज़्यादा सुनने को मिलते हैं। यहाँ पर थार जो है वो काफ़ी ज़्यादा ओवर स्पीडिंग करी जा रही होती है, थार अनकंट्रोल होती है, एक फुटपाथ से हिट होती है और उसके बाद भाई आप लोग देख ही सकते हो, समझ सकते हो कि गाड़ी के साथ क्या हुआ होगा। इस थार के चारों के चारों चक्के जो हैं भाई पूरी तरीके से डिस्ट्रॉय हो गए हैं। जो यहाँ पर आप लोग अगर सी पिलर देखोगे तो वो भी काफ़ी बुरी तरीके से डैमेज हो गया है। मतलब समझ सकते हो कि कितनी ज़्यादा स्पीड में इस गाड़ी का एक्सीडेंट जो है वो हुआ होगा। खैर इसके अंदर बैठा हुआ जो बंदा रहता है थोड़ा बहुत इंजर्ड होता है बट उसकी जान बच जाती है। मतलब कितना किस्मत वाला है। अब अगर इस बेवकूफ़ी के बाद भी वो ड्रिंक एंड ड्राइव करेगा ना तो उससे बड़ा बेवकूफ़ कोई भी नहीं होगा। नेक्स्ट नंबर सेवन, जम्मू कश्मीर का ये एक्सीडेंट है। एक थार और एक होंडा सिटी के अंदर ये एक्सीडेंट हो जाता है। एक थार का ग्रुप जो कि अपने ऑफ रोडिंग करने के लिए अपने पैच पे जा रहा होता है और ये लोग हाईवे पे रहते हैं, लाइन में चल रहे होते हैं। यहाँ पर होता क्या है, होता क्या है, जो होंडा सिटी वाली लड़की रहती है वो बेसिकली एक पक्षी को बचाने के लिए भाई अपनी गाड़ी को बिल्कुल ही मेन हाईवे पे रोक देती है। मैं मानता हूँ आपने बहुत अच्छा काम किया है, किसी बेजुबान पक्षी की भाई काफ़ी ज़्यादा हेल्प करी, बट इसके चक्कर में आप किसी और की भी जान खतरे में डाल रहे हो तो वो तो काफ़ी ज़्यादा गलत हो जाएगा ना। अगर आप लोगों को भी रोड पर दिखता है कोई जानवर तकलीफ में है या एक्सीडेंट हो गया या फिर कुछ भी हो गया तो भाई आप ईजिली अपनी गाड़ी बिल्कुल साइड में लगाओ, फिर उसकी हेल्प करो। अब बीच रोड पर खड़ी कर दोगे तो एक्सीडेंट तो होना है। यहाँ पर भी यही चीज़ होती है। बेसिकली काफिला चल रहा होता है तीन चार गाड़ियों का, तो दो तीन जो गाड़ियाँ आगे की रहती है वो तो देख लेती हैं कि आगे एकदम से गाड़ी अचानक खड़ी है, एकदम से कट मार के निकल जाते हैं। बट जो लास्ट वाला बंदा रहता है उसको जब तक टाइम मिलता है ब्रेक करने का, जब तक भाई वो बहुत ज़्यादा करीब आ जाता है और जो है सीधा होंडा सिटी को बैक से हिट करती है। और यहाँ पर अगर आप लोग होंडा सिटी को देखोगे ना तो भाई इसको मतलब सडैन से हैचबैक बना दिया है। तो सोचो थार की क्या पावर है। खैर, थार के अंदर जो भी लोग बैठे रहते हैं, बिल्कुल ही सेफ़ रहते हैं। सीट बेल्ट उन्होंने पहनी होती है और एयरबैग जो है वो टाइमली ओपन हो जाते हैं। नेक्स्ट नंबर एट पंजाब का ये एक्सीडेंट है जो कि Phagwara Chandigarh high national highway पे होता है। बेसिकली होता क्या है, एक लड़का और दो लड़की थार में बैठ करके जा रहे होते हैं और थार को काफ़ी ज़्यादा ओवर स्पीडिंग चलाया जा रहा होता है। और आधी रात के टाइम में ये एक्सीडेंट होता है और ओवर स्पीडिंग ही इसका रीज़न हो सकता है। पुलिस भी अभी इन्वेस्टिगेशन कर रही है कि किस वजह से ये एक्सीडेंट होता है। इस एक्सीडेंट में एक लड़का और एक लड़की की डेथ हो जाती है और एक लड़की जो तीसरी रहती है वो काफ़ी बुरी तरीके से इंजर्ड हो जाती है। भाई थार को देख रहे हो मतलब क्या से क्या बना दिया उसका जो उसका जो हार्ड टॉप है वो भी पूरी तरीके से अलग हो गया है, जो पिलर्स हैं भाई वो भी काफ़ी बुरी तरीके से दब गए हैं। तो ये एक्सीडेंट का आप लोग अंदाज़ा लगा ही सकते हो कि कितनी ज़्यादा हाई स्पीड में हुआ होगा। नेक्स्ट नंबर नाइन लद्दाख का ये एक्सीडेंट है जो कि थार के साथ हो जाता है। इस एक्सीडेंट में चार लोगों की डेथ हो जाती है। बेसिकली होता क्या है, एक थार जो कि बर्फ़ पे जारी होती है। अब लद्दाख जैसी जगह पर अगर आप लोग जाओगे एडवेंचर करने के लिए तो वहाँ पर ऐसी सिचुएशन काफ़ी बार बन जाती है। स्नो के ऊपर कार जो है वो फिसलने लगती है। यहाँ पे भी एक्जैक्टली यही होता है, जो थार है भाई वो काफ़ी बुरी तरीके से स्लाइड करते हुए जा करके खाई के अंदर गिर जाती है। यहाँ पर आप लोग इमेजेस देख सकते हो, काफ़ी बुरा हाल है और इसके अंदर जितने भी लोग रहते हैं उनकी डेथ हो जाती है। नेक्स्ट और लास्ट नंबर टेन रायपुर का एक्सीडेंट है जो कि एक थार और एक ब्रेजा के बीच में होता है। थार जो कि अपने रास्ते में जारी होती है और एक ब्रेजा ड्राइवर जो कि ड्रिंक एंड ड्राइव करके चला रहा होता है गाड़ी, वो थार को हिट कर देता है। थार ड्राइवर रहता है भाई, उसका हाथ फ्रैक्चर हो जाता है और जिस बंदे ने ड्रिंक एंड ड्राइव करी होती है उसको कुछ भी नहीं होता। मतलब कभी कभी तो भगवान से भी भरोसा उठ जाता है। थार वाले की कोई गलती नहीं थी, ब्रेजा वाले की गलती थी, थार वाले का हाथ टूट गया और ब्रेजा वाले को कुछ हुआ ही नहीं। तो यार आप लोग भी अगर ड्रिंक एंड ड्राइव करते हैं तो मैं आपको सिर्फ बोल ही सकता हूँ, बाकी करना ना करना आपके ऊपर डिपेंड करता है। तो बाकी यहाँ पर अगर आप लोग थार को देखोगे तो कुछ खास आप लोगों को डैमेजेस नहीं देखने को मिलेंगे। ब्रेजा के अंदर थोड़े बहुत डैमेजेस जो है वो ज़्यादा देखने को मिल रहे होंगे। तो यही था आज का वीडियो, I hope so आप लोगों को वीडियो पसंद आया होगा। बाकी मिलते हैं किसी और नेक्स्ट वीडियो में, और इस वीडियो से आप लोगों ने क्या क्या चीज़ें सीखी आप मुझे ज़रूर कमेंट बॉक्स में बताना।